अगर तुम चश्मा लगाते हो या चश्मा लगाना चाहते हो तो एक बात जरूर जान लो कि चश्मा हमें अट्रैक्टिव भी दिखा सकता है और अनअट्रैक्टिव भी। अगर तुम अपने फेस के अकॉर्डिंग चश्मा नहीं पहनते हो तो तुम कितनी भी अच्छी लुक क्यों ना कर लो, लेकिन एक चश्मे की वजह से, गलत चश्मे की वजह से तुम्हारी पूरी लुक की बैंड बज जाएगी। और एंड में एक ऐसा बोनस टिप बताऊंगा, अगर आज की डेट में तुम जिंदा हो ना तो तुम्हें पता होना ही चाहिए। सही फ्रेम चूज करने के लिए पहले तुम्हें पता होनी चाहिए अपनी face shape. face shape कैसे पता करोगे? ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आई बटन में दे रहा हूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वो चेक कर लो। उसके बाद ये वीडियो देख लेना। तुम्हारे लिए कौन से फ्रेम सबसे बेस्ट रहेंगे वो जानने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि बेनिफिट क्या होता है, फायदा क्या होता है ये चश्मों का। नंबर वन फायदा है कि भाई तुम्हारे चेहरे को ना सिमेट्रिकल दिखाते हैं, तुम्हारे चेहरे को एक शेप देते हैं, एक आकार देते हैं। हमारी तुमने कभी देखी होगी आंखें टेढ़ी मेढ़ी होती हैं, कभी फोटो लोगे तो तुम्हारा कभी यहाँ का चेहरा लगा रहा होगा, यहाँ का चेहरा लगा रहा होगा, मतलब टूटा फूटा चेहरा रहता है। तो उसको जो है जोड़ के एक समान बनाना चश्मे का काम है। दूसरा बेनिफिट है कि तुम्हारी आंखों को ना बचाता है, सन की हार्मफुल रेज से बचाता है। अगर यूवी प्रोटेक्शन वाले ग्लास हैं तो तुम्हारे, उससे बचाता है, ठीक है, धूल मिट्टी से बचाता है। तुम्हारी आंखों में बारिश में जा रहे हो तो आंखों में जो है वो डायरेक्ट तुम्हारे आंखों में अंदर पानी नहीं आएगा, बारिश नहीं आएगी। नंबर तीसरा बेनिफिट है, तुम चश्मा पहन के ना एक अच्छे इंसान दिखते हो। तुम चश्मा पहन के एक अच्छे इंसान के साथ साथ पढ़ाकू भी लगते हो। कभी तुम बैठ के कंप्यूटर में अगर गेम भी खेल रहे होगे ना तो भी लोग सोचेंगे कि तुम पढ़ रहे हो कुछ भाई, और तुम एक सिंसियर दिखते हो, सिंसियर इंसान, अच्छा इंसान। चौथा बेनिफिट है मेरे जैसे अंधों को रोशनी देता है और जो अंधे नहीं है उनको कॉन्फिडेंस। वैसे कॉन्फिडेंस तो दोनों को देता है और रोशनी भी देता है, फायदे बहुत हैं। तो अब हम लोग जान लेते हैं कि तुम्हारे लिए सबसे बेस्ट चश्मा कौन सा रहेगा। नंबर वन face shape हमारी है round face, और round face वालों ने कैसा चश्मा नहीं पहनना है मैं दिखाता हूँ कैसा चश्मा नहीं पहनना है। ऐसा चश्मा, गोल चश्मा नहीं पहनना है, क्योंकि तुम्हारा फेस ऑलरेडी गोल रहता है। तो अगर तुम ऐसा गोल चश्मा पहनोगे या ओवल चश्मा पहनोगे या ऐसे गोल टाइप के चश्मे पहनोगे तो तुम गोल मटोल ऑलरेडी लगोगे, इसलिए गोल चश्मा नहीं पहनना है। तुम्हें चश्मा पहनना है एंगुलर टाइप के, मतलब उसमें एंगल्स होने चाहिए, रेक्टेंगल होने चाहिए, स्क्वायर टाइप के चश्मा पहन सकते हो तुम। और जिस जिस चश्मे में आगे से या तो बोल्ड हो या मतलब थिक लाइन्स हो उसकी, मोटा मोटा चश्मा दिखता हो, वैसा चश्मा पहन सकते हो तुम। लेकिन राउंड कर्व जैसे मैंने मना किया वो चश्मा नहीं पहनना है तुमने, स्ट्रेट लाइन वाला चश्मा पहनना है, एकदम सीधा सीधा शेप वाला चश्मा जो तुम्हारे फेस को एंगल देगा। नंबर टू face shape है square face shape. अगर तुम square face shape वाले हो तो तुमने अवॉइड करने हैं जिसमें एंगल्स हों। तुम्हारे फेस पे ऑलरेडी एंगल रहता है, तुम्हारे फेस में स्ट्रक्चर रहता है, इसलिए तुम्हें ऐसे चश्मे नहीं चूज करने हैं जिसमें जो एंगल्स हो। रेक्टेंगल चूज नहीं करना तुम्हें, स्क्वायर चूज नहीं करना है, जिसमें भी स्ट्रेट लाइन्स हो और एंगल हो वैसे चश्मे यूज नहीं करना है। तुम यूज कर सकते हो एविएटर या ओवल टाइप के चश्मे यूज कर सकते हो, या राउंड चश्मे यूज कर सकते हो, या कैट आई। कैट आई तो खैर लड़कियां पहनती हैं, तो यूज़ कर सकते हो, मतलब ऐसे जिसमें एंगल्स नहीं है और ऐसे कर्व्स टाइप हैं, इस टाइप के चश्मे यूज़ कर सकते हो। नंबर तीसरा face shape है oval face shape. और oval face shape वालों को भगवान ने vardaan दे रखा है, vardaan दे रखा है कि वो कोई भी चश्मा पहन सकते हैं। अब कोई भी का मतलब ये नहीं कि तुम कैसे भी कोई भी कोई भी चश्मा पहन लो, तुम्हें देखना है पहले कि वो सूट कर भी रहा है तुम पे कि नहीं करना है। Oval face shape पे सारे चश्मे अच्छे लगते हैं, पर सारे ही अच्छे नहीं लगते हैं कि कोई भी पहन लोगे। बस वो तुम्हें थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, तुम्हें देखना पड़ेगा कि ये सही लग रहा है या नहीं लग रहा है, और अवॉइड करना ओवर साइज चश्मे। नंबर चौथा है Diamond फेस। अब Diamond फेस तुम्हारा काफ़ी खूबसूरत फेस है, तुम्हारा फेस बड़ा होता है, इसलिए तुम्हें छोटे चश्मे अवॉइड करने हैं। काफ़ी ऑप्शन है तुम्हारे पास, और सबसे सेक्सी तुम पे लगेगा रिमलेस चश्मा। अगर तुम रिमलेस चश्मा पहन सकते हो बढ़िया बात है, वरना तुम पहन लेना, बताता हूँ तुम्हें यार, एविएटर्स, ऐसे कर्व टाइप के चश्मे, ओवल चश्मे पहन सकते हो, राउंड चश्मे पहन सकते हो, और क्लब मास्टर पहन सकते हो, या उम्ब्रे, उम्ब्रे ऐसी बोलते हैं, उम्ब्रे पहन सकते हो, या कैट आई, कैट आई फिर से लड़कियों के लिए होता है। नंबर पाँच है heart face shape. और heart face shape वालों के लिए वेफरेरर्स पहन सकते हो तुम, रिमलेस पहन सकते हो, हाफ रिमलेस, सेमी रिमलेस, या ओवल चश्मा पहन सकते हो तुम, ये तुम पे बहुत अच्छा लगेगा, बहुत सूट करेगा। नंबर सिक्स है triangle face shape. और इस face shape में तुम्हारी जो जॉ लाइन है ना वो बड़ी रहती है और तुम्हारे फेस पे एंगल्स भी बहुत रहते हैं। तुम ट्राई कर सकते हो ओवर साइज फ्रेम्स, तुम ट्राई कर सकते हो ब्रो लाइन, तुम रेक्टेंगल ट्राई कर सकते हो, तुम एविएटर्स भी ट्राई कर सकते हो। सही फ्रेम चूज करने के लिए तुम्हें ध्यान रहना चाहिए, तुम्हारा जो फ्रेम है ना, जो तुम्हारा चश्मा है, वो तुम पे परफेक्ट फिट होना चाहिए। परफेक्ट फिट मतलब तुम्हारा जो चश्मा है ना वो तुम्हारी ये चीक बोन्स होती है, ये यहाँ की, यहाँ का एरिया होता है, यहाँ से बाहर नहीं जाना चाहिए, वो ओवर साइज में आ जाएगा और वो बेकार लगेगा। और चश्मे से तुम्हारा जो है आईब्रोज भी नहीं ढकनी चाहिए। अगर तुम्हारी आईब्रोज ढक रही है चश्मे से तो वो चश्मा अच्छा नहीं है और तुम पे अच्छा नहीं लगेगा। और अगर तुम्हारा जो, जो ये आईब्रोज से ऊपर चश्मा जा रहा है ना तो लड़कियों के लिए होता है, वो चश्मा मत पहनना। ओवर साइज फ्रेम्स के बारे में तुम्हें बताऊं तो ओवर साइज फ्रेम्स ना क्यूट लगते हैं। अगर तुम क्यूट लगना चाहते हो तो ओवर साइज फ्रेम पहन सकते हो, कभी से कभी, हर वक्त नहीं। तो अब बात कर लेते हैं हमारे बोनस टिप की। बोनस टिप ये है कि भाई जो फ्रेम्स होते हैं ना, मतलब तुम कोई भी फ्रेम ट्राई कर सकते हो, कोई भी फ्रेम पहन सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि तुम्हारे फेस के लिए वही फ्रेम बन रखा है तो तुम्हें वही पहनना है। ये एक रूल है, एक बेसिक रूल है जिसको मतलब एक्सपेरिमेंट नहीं करना होता, जिसको देखना नहीं होता, बस भाई दिखा दे पहन लूँगा और अच्छा लगना चाहिए। ऐसा चाहिए तो तब तुम ऑप्शन जो मैंने बताए हैं वो चूज़ कर लेना। लेकिन भाई ऐसा कोई रूल नहीं है कि तुम्हारे फेस के साथ तुम्हारा ये ही फ्रेम चलेगा और कोई नहीं चलेगा। और हमारा जो फेस होता है ना, कई बार हमारा फेस जो है वो एक शेप का नहीं होता है, हमारे फेस की शेप्स भी चेंज हो रही होती हैं। जैसे हमारे फेस पे फैट था तब राउंड था, फैट हट गया तो अब हमारा ओवल हो गया या ट्रायंगल हो गया या कोई भी ऐसा फेस हो सकता है, वो चीज़ अलग है। और हमारा face shape ना दो face shape का मिक्सचर भी होता है, इसलिए फ्रेम्स जो हैं तुम बस फ्रेम का ये कैटेगरी तुम ध्यान रखो। अगर तुम्हारा फेस गोल मटोल है, कर्व है तुम्हारे फेस में, तो तुम्हारे फेस में एंगल चाहिए, ट्रायंगल स्क्वायर इस टाइप के एंगल्स चाहिए, वो ट्राई कर सकते हो।
और अगर तुम्हारे फेस में ऑलरेडी जॉ लाइन है, शार्प है, एजेस हैं, तो तुमने कर्व टाइप के चश्मे ट्राई करने हैं। तो एक्सपेरिमेंट करते रहो, ट्राई करते रहो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो क्योंकि मैं ऐसी वीडियोस लेके आता रहूँगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो पसंद आई हो चाहे नहीं आई हो, डिसलाइक भी कर सकते हो पर कर दो, कुछ ना कुछ तो कर दो। शेयर कर दो इस वीडियो को जिसको चश्मा पहनने की ज़रूरत है, देखने की ज़रूरत है। मैं तब तक के लिए चलता हूँ, सोशल मीडिया पे मेरे को फॉलो कर लेना, इधर आ रहा है, ठीक है। नमस्कार, चल रहा हूँ अभी मैं, नमस्कार, नमस्ते, अगली वीडियो मिलेंगे, बाय बाय। हे, अगर तुम्हें कोई बोलता है कि इस face shape के साथ यही फ्रेम चलेगा तो उसको बोल देना कि vardaan Singh का चैनल सब्सक्राइब कर लो।